नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पंकज और आप देख रहे हैं Study Shop. आज मैं आपको इस Fire Tender के बारे में बताऊंगा, जो कि आपको यहाँ पे इसका बैक व्यू दिखाई दे रहा होगा। यह fire tender water type fire tender है, जिसके अंदर पानी भरा होता है। जब भी अपने कोई रेस्क्यू करने या फायर फाइटिंग करने जाते हैं तो इस टेंडर की मदद लेते हैं। तो आज मैं आपके इसके ओवरव्यू के बारे में बताऊंगा कि यह Fire Tender काम कैसे करता है और इस Fire Tender में क्या-क्या फिट होता है, या आपने कह सकते हैं कौन-कौन सी फायर फाइटिंग की एसेसरी इसके अंदर होती है। तो चलिए अपने वीडियो का शुभारंभ करते हैं इस Fire Tender के साथ। वैसे तो सभी Fire Tender एक जैसे ही होते हैं, बट कुछ स्पेसिफिकेशन होती है जिनके कारण इनको अलग-अलग बने होते हैं। बनावट में लगभग ये सभी एक जैसे ही आते हैं। ये एक वाटर टाइप Fire Tender है जिसकी कैपेसिटी 1600 लीटर है। यह civil defence fire service Rajasthan से है, उनको यह दिया गया है, उनको यह अलॉट किया गया है, जिसकी कैपेसिटी 1600 लीटर है और यह 2250 लीटर 7 केजी के प्रेशर के साथ पानी को फेंक सकता है। यानी यह लगभग एक मिनट के अंतराल में पूरा टैंक खाली हो सकता है अगर इसको अपने 7 केजी के प्रेशर पर चलाएं। जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि यह टेंडर एंसोल कंपनी द्वारा बनाया गया है और इसकी पंप कैपेसिटी है 2250 लीटर 7 केजी के प्रेशर के साथ और पंप की सीरीज है 376 और इसकी कैपेसिटी है 1600 लीटर। ये इसके कुछ फंक्शन है जिनके ज़रिए इस पंप को चलाया जाता है। ये जो आपको यहाँ पे पंप दिख रहा है यह सेंट्रीफ्यूगल पंप है और इसके अंदर जो प्राइमर लगा है वह रेसिप्रोकेटिंग प्राइमर है। ये है इसके अंदर का केबिन, जिसके अंदर एक ड्राइवर तथा दो फायरमैन या फायर ऑफिसर बैठ सकते हैं, या दो हेल्पर कह सकते हैं, अपने दो हेल्पर यहाँ पर बैठ सकते हैं। तो इसके अंदर की जो बनावट है वह लगभग सभी आम गाड़ियों जैसी ही है। ये है इस वाटर टेंडर का मेन पंप, जो जिसे अपने सेंट्रीफ्यूगल पंप कहते हैं। इस पंप के बारे में अपने आगे चर्चा करेंगे, लेकिन अभी इसके बस स्पेसिफिकेशन के बारे में अपने आज चर्चा कर रहे हैं, जिसके अंदर इसके ऊपर एक होजरील होज लगी है जस्ट पंप के ऊपर, और एक साइड में भी होजरील होज लगी है जिसकी जो नोजल है वह जेट, फोग और स्प्रे तीनों कर सकती है। ये हमारे फायरमैन हैं जिन्होंने इसे पकड़ रखा है। अभी अपने पंप को चालू नहीं है, तब इसमें से पानी नहीं निकल रहा है। और इनकी जो लंबाई है वह 100 से 150 मीटर तक की होती है। और यह जो होजरील होज लगी है यह सिर्फ जेट करती है, इसके अंदर और कोई फीचर नहीं है लाइक फोग या स्प्रे, यह सिर्फ जेट करता है। इसके साइड में कुछ डिलीवरी होज रखे गए हैं, साथ में एक बास्केट स्टेनर भी रखा गया है। शायद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा बास्केट स्टेनर। और कुछ डिलीवरी होज रखे गए हैं। इसमें लाइटिंग की व्यवस्था भी है ताकि अंधेरे में अगर अपने जाएं तो डिलीवरी होज को आसानी से पहचान सकें। कुछ डिलीवरी होज जिनको अभी थैली में पैक किया हुआ है वो अभी न्यू हैं और बिल्कुल <laughs> ब्रांड न्यू कंडीशन के अंदर है। ऐसे ही सेम लेफ़्ट साइड में भी है। ये है इसका लोकर क्रू। इसके अंदर कुछ टूल रखे गए हैं जिनको आप यहाँ पे देख सकते हो। इन टूल के बारे में अपने आगे चर्चा करेंगे कि कौन सा टूल किस काम आता है। और यह सीट है बैठने के लिए, साथ में इसमें भी काफ़ी ब्रांचेज वगैरह रखी गई है और एक मेटल स्टेनर भी और साथ में फर्स्ट एड किट भी रखी गई है। यहाँ पर कुछ सेफ्टी हेलमेट, गम बूट इत्यादि यहाँ पे रखे गए हैं और सक्शन रेंच भी यहाँ पर रखे हैं। ये जो ब्रांचेस है इनके बारे में अपने पहले एक वीडियो बना चुके हैं कि कौन सी ब्रांच किस काम आती है। तो अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप आई बटन में जाके उनको देख सकते हैं। और अब अपने इसकी और स्पेसिफिकेशन देखते हैं, इसके ऊपर चलते हैं कि ऊपर इसके अंदर क्या-क्या सामान मौजूद है। अपने चल रहे हैं इसके ऊपर की ओर। ऊपर काफ़ी सामान मौजूद है। इसके ऊपर एक लैडर है जो 35 फुट की है, जिसे अपने एक्सटेंशन लैडर बोलते हैं। इसी के साथ कुछ 45 फुट की भी आती है जिसे ट्रिपल लेयर एक्सटेंशन लैडर बोला जाता है। साथ में ऊपर एक मॉनिटर लगा है जिसे मैनुअल ऑपरेट करते हैं। ये मॉनिटर जब मेजर फायर होती है तब इसका यूज़ अपने करते हैं गाड़ी के ऊपर से दूरी पर पानी फेंकने के लिए। और इसको अपनी हाई प्रेशर के साथ सेवन के जी के साथ इसको चला सकते हैं। और इसके ऊपर जो ब्रांच लगी है यह फोम ब्रांच है। फोम ब्रांच हमेशा येलो कलर की ही होती है और साथ में इसमें पिकअप ट्यूब दी गई है। पिकअप ट्यूब के ज़रिए अपने फोम को सक्शन करते हैं तथा अब फायर फाइटिंग करते हैं। यहाँ पर चार सक्शन होज तथा एक सीलिंग हुक रखा गया है जिसे अपनी आउटसाइडर से या ओपन एरिया से पानी लेने के लिए या टेंडर को भरने के लिए यूज करते हैं। इसके बारे में मैं आपको फुल डिटेल आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। ये अपने वाटर टेंडर का ऊपर वाला ढक्कन है जिससे अपने इसके अंदर पानी फिल करते हैं मैनुअल तरीके से। अगर अपने पंप को ऑपरेट करके पानी फिट भरना चाहें तो भी अपने इसमें भर सकते हैं। उसके बारे में अपने आगे चर्चा करेंगे कि पंप ऑपरेशन की एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर आपको पंप के बारे में डिटेल नॉलेज मिलेगी। और ये आगे आपको दो लाइटें दिख रही होगी, इनका यूज जब कभी रात के टाइम में अपने फायर फाइटिंग करते हैं तब इनका यूज अपने करते हैं। साथ में आगे दो सायरन लगे हैं और लाइटें भी लगी गई है। तो आशा करता हूँ आपको इस वाटर टेंडर के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी और ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल Studyshop को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और देखते रहिए Studyshop। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।